नमस्कार साथियों, टॉप 50 स्टडी यूट्यूब चैनल में आप सभी का स्वागत है। लेकर के आ गए हैं आपके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण संस्कृत के 30 ऐसे प्रश्न व्याख्या सहित। आपने यदि इन 30 प्रश्नों को पढ़ लिया तो समझ लेना आपके 100 प्रश्न कवर हो गए। इतने अच्छे तरीके से आज हम पढ़ने वाले हैं। आपकी प्राथमिक शिक्षक भर्ती परीक्षा में इसी प्रकार के प्रश्न आते हैं, पूरे सिलेबस के अनुसार प्रश्न हैं, तो आप बड़े ध्यान से पढ़िए, सुनिए और रट डालिए इनको। देखिए, पहला है, संस्कृत के एकोन चत्वारिंशत को कहते हैं। एकोन चत्वारिंशत मतलब एक ऊन मतलब एक कम, चत्वारिंशत मतलब चालीस, तो एक कम चालीस मतलब कितना हो जाएगा उनतालीस। ऐसे अपन को याद रखना है। ऐसे ही उनतालीस हो गया, उनतीस को क्या कहते हैं विंशति, तो नौ विंशति मतलब उनतीस, उनतालीस को नौ त्रिंशत, एकोन चत्वारिंशत, उनचास को नौ चत्वारिंशत। याद रखिएगा, ये ज़्यादातर पूछे जाते हैं व्याख्या में जो साथ में, ठीक है। और उनसठ को नौ पंचाशत कहते हैं। इस प्रकार से यहाँ पर आपको याद रखना है। अगला देख लेते हैं। मैं एक और बात बता दूं, यदि आप संस्कृत की पूरी सिलेबस के अनुसार तैयारी करना चाहते हो, संधि, समास, प्रत्यय, उपसर्ग, शब्द रूप, धातु रूप, आप जो भी है ट्रिक के साथ सरल भाषाएं पढ़ना चाहते हो, आप हमारे चैनल पर सिलेक्ट करें, प्लेलिस्ट में जाएं और जो भी आपको पढ़ना है संस्कृत के हर सब्जेक्ट के हर प्रकार के वीडियो उपलब्ध हैं। अब देखें, द्वि शब्द स्त्रीलिंग प्रथमा विभक्ति का रूप है। द्वि शब्द तो स्त्रीलिंग प्रथमा विभक्ति, द्वि का द्वे चलता है, कैसा चलता है द्वे स्त्रीलिंग का। तो पुल्लिंग में देखें आप प्रथमा में दो चलेगा, ठीक है, और नपुंसकलिंग में द्वे और स्त्रीलिंग में द्वे। इस प्रकार से विस्तार से हैं, आप पढ़ सकते हैं, स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं। आगे बढ़ते हैं, जिसकी व्याख्या बिल्कुल जरूरी होगी बताना, उसकी हम आपको जरूर बताएंगे। अभी हम इसको आगे बढ़ते हैं, चलें। ददती रूप है, ददती कैसा रूप है तो आपको बता दें, दा धातु जो होती है परस्मय पद के, उसके रूप चलते हैं लट लकार के, ठीक है। लट लकार प्रथम पुरुष का बहुवचन है, ठीक है। तो कैसे चलते हैं इसके रूप देख लो। ददा ददाति दत्तः ददति, ददासि दत्तः दत्त, ददामि दद्वाह दद्वाह, इस प्रकार के। और भी कोई पूछ ले, मान लो मध्यम पुरुष का पूछ ले एक वचन, तो ददासी हो जाएगा, इसलिए आप इसको भी याद कर लीजिएगा। दा धातु के रूप पूछे जाते हैं। तो क्या लट लकार है? लट लकार वर्तमान काल में होता है, प्रथम पुरुष है और बहुवचन है, ठीक है। आगे देखते हैं, ग्रुप देशा शब्द में प्रयुक्त संधि है।
गुरुपदेशा में कौन सी संधि है तो आपको बता दें, इसका संधि विच्छेद जो हो जाएगा, देखें आप यहीं पर दिया है गुरु प्लस उपदेशा, तो क्या हो जाएगा, ऊ का और ऊ आ गया तो ऊ के बाद ऊ आया तो बड़ा ऊ हो गया, तो क्या बन गया, गुरुपदेशा। तो दीर्घ संधि हो जाएगी, दीर्घ स्वर संधि हो जाएगी। संधि की ट्रिक के साथ हमने पढ़ाई, यदि आपने वो वीडियो देख लेंगे तो मैं गारंटी लेता हूँ संधि में कभी एक भी आप गलत करके नहीं आएंगे। प्लेलिस्ट में जाएं, संस्कृत की प्लेलिस्ट खोलें और आप संधि का वीडियो जरूर देखें। और देखें उपसर्ग है, इनमें से उपसर्ग कौन सा है, तो यदा तो अव्यय है, यदा मतलब जब, कुत्र भी अव्यय है, कुत्र मतलब कहाँ, यत्र मतलब होता है जहाँ, तो ये भी क्या है, अव्यय है। तो परा उपसर्ग हो जाएगा, क्या हो जाएगा उपसर्ग, परा है इनमें से उपसर्ग, ठीक है, तो परा उपसर्ग हो जाएगा। देखें ठीक है, इसमें आप समझ गए। अब परा उपसर्ग कैसे हुआ, तो इसके लिए हमने एक सूत्र बताया था, संस्कृत में बाईस उपसर्ग होते हैं। कितने होते, बाईस उपसर्ग होते हैं। कौन कौन से, तो प्रा परा अप सम अनु अब निस निर दुस दुर बी आंग नी अधि अपि अति सु उत अभि प्रति परियुप। आप सोच रहे होंगे सर ये क्या बोल दिया, ये बाईस उपसर्ग हैं। अब आप बोलो ये समझ में नहीं आया, विस्तार से पढ़ना है तो चैनल की प्लेलिस्ट में जाएं और आप उपसर्ग सर्च करें तो आपको वह मिल जाएंगे। चलिए तो और प्रश्न आ गए थे, अब आगे देखते हैं। मनोरथा में संधि है, मनोरथा का संधि विच्छेद क्या हो जाएगा, मनः प्लस रतः, तो क्या बन जाएगा मनोरथा, मतलब विसर्ग का यहाँ पर क्या हो गया, ओ हो गया। तो कौन सी ए, अब अब विसर्ग का क्या हो गया, ओ हो गया, तो यहाँ पर कौन सी संधि हो जाएगी, तो यहाँ पर विसर्ग संधि हो जाएगी। ठीक है, चलो आगे देखते हैं। नेत्राभ्याम अश्रुणी पतंती में नेत्राभ्याम पद में विभक्ति है। ठीक है, तो आपको बताना है क्या है, नेत्राभ्याम मतलब नेत्र से, अश्रुणी मतलब आंसू, पतंती मतलब गिरते हैं। तो यहाँ पर नेत्र से क्या आंसू अलग हो रहे, गिर रहे, जैसे वृक्षात पत्राणि पतंती है ना, पंचमी विभक्ति का उदाहरण, तो यहाँ पर कौन सी विभक्ति हो जाएगी, पंचमी विभक्ति हो जाएगी। नेत्र से पंचमी मतलब अपादान से अलग होने के अर्थ में इस प्रकार से होती है। तो इस प्रकार से नेत्र से आंसू गिरते हैं। व्याख्या इसलिए बता देते हैं कि इसके अलावा मान लो ये नहीं आया, नेत्रेण अश्रुणि पतंती, वृक्षात पत्राणि पतंती आ गया, ठीक है, तो आप कुछ भी आ जाए आप पर उत्तर बनना चाहिए। आगे देखें, असनी शब्द है, असनी कैसा शब्द है, असनी पुल्लिंग शब्द है, कैसा है, पुल्लिंग है। आगे देखें, तया नृपोनुगम्यते में वाच्य है। एक और बात, यदि आपने सब्सक्राइब ना किया हो तो रेड कलर में जो सब्सक्राइब है उसको जरूर क्लिक कर लेना, क्योंकि आगे के जो वीडियो हैं वो आप पे बिल्कुल भी ना छूटें, आपकी पूरी तैयारी हो। तो आपको बता दें, तया नृपेनुगम्यते में कौन सा वाच्य है, तो यहाँ पर कर्मवाच्य है। कर्मवाच्य कैसा, तीन प्रकार के वाच्य होते हैं, कर्तृवाच्य, कर्मवाच्य और भाववाच्य। अब देखें कर्मवाच्य क्यों, जब वाक्य में कर्म की प्रधानता हो तो तब कर्मवाच्य होता है। कर्मवाच्य सदा सकर्मक धातुओं के साथ होता है, मतलब कर्म से सहित जो धातुएं होती हैं उनके साथ होता है। इसमें क्रिया सदा आत्मने पद में होती है, परस्मै पद में नहीं, इसलिए आत्मने पद में क्रिया अनुगम्यते, ठीक है। इसलिए जैसे बालकेन ग्रंथः दृश्यते, तो दृश्यते क्या हो गई, आत्मने पद में हो गई। तो याद रखिएगा क्रिया आत्मने पद में होगी और सकर्मक धातुओं के साथ होगा, वह क्या होगा, कर्मवाच्य। अब देखें सबसे ज्यादा पूछा जाने वाला आ गया समास, यूप दारू में समास है। तो इसका पहले तो समास पद का विग्रह कर लें, यूपाय दारू मतलब यूप के लिए दारू। अब के लिए, के लिए कर्ता ने कर्म को करण से संप्रदान के लिए, तो चतुर्थी यहाँ पर तत्पुरुष हो जाएगा, तत्पुरुष समास हो जाएगा, ठीक है। इस प्रकार से आप लगा सकते हैं, चतुर्थी तत्पुरुष इसमें हो जाएगा। आपको हमें उम्मीद है समझ में आ रहा होगा। आगे बढ़ते हैं, अगला देखें, गोधूम शब्द का अर्थ है, ये भी कई बार पूछा गया, कई लोग इसमें कंफ्यूज होते हैं। तो आप याद रखिएगा भैया कि गोधूम का क्या अर्थ है, गेहूं। बिल्कुल रट लो इसको, वेरी वेरी आईएमपी, अभी से मैंने बता दिया, बिल्कुल रट लेना इसको, वेरी वेरी आईएमपी है, ठीक है। कुछ और अर्थ देख लें जो पूछे जाते हैं। टंडुल का पूछा जाता है, इसका अर्थ होता है चावल। गोधूम का अर्थ क्या होता है, गेहूं, तो गोधूम क्या है, गेहूं। गर्दभ मतलब होता है गधा, ठीक है, गधा। और धेनु दुग्धम मतलब गाय का दूध, ये भी आप याद रख लीजिएगा, मान लो ये ना पूछे ये पूछ लें तो, ठीक है। अगला देखें, विसर्ग संधि का उदाहरण है। तो विसर्ग संधि का अब जैसे संयम दिया है तो ये तो नहीं है संयम। महौषधि, अब महौषधि किसका हो जाएगा, तो आपको बता दें ये तो भैया स्वर संधि का उदाहरण है, वो भी वृद्धि स्वर का हो जाएगा। नमः धनते से मिलकर के क्या बनेगा, नमस्ते, तो ये क्या हो जाएगा, नमस्ते विसर्ग संधि का उदाहरण है। और तल्लया किसका हो जाएगा, व्यंजन का, तत् धन लया से क्या बनेगा, तल्लया, व्यंजन संधि। आगे बढ़ते हैं, पूरा सब कुछ मैंने पढ़ाया है, आप तो चैनल पे जाएं, प्लेलिस्ट में जाएं या वीडियो में जाएं, आपको जो जो संस्कृत की प्लेलिस्ट मिले देख लें, सब आपके काम का है। स्पर्श संज्ञक वर्णों की संख्या है, स्पर्श संज्ञक वर्ण कितने हैं, पच्चीस, ठीक है, का से लेकर के माँ तक। कचट तप होते ना जो, कचट तप मतलब का के पांच, फिर चा, फिर टा, ये सब कुछ है, पंच पांच जो वर्ण होते थे, एक में पांच होते हैं, तो टोटल कितने हैं स्पर्श, पच्चीस। इसको स्पर्शी व्यंजन भी कहते हैं, का से लेकर के माँ तक, याद रखिएगा, ठीक है। इनके उच्चारण स्थान भी हैं, का वर्ग का उच्चारण स्थान कंठ है, चा वर्ग का उच्चारण स्थान तालु है, टा वर्ग का मूर्धा है, ये भी याद रखिएगा, ता वर्ग का दंत है और पा वर्ग का ओष्ठ है। ऐसे आप क्रम से याद रख रहे हैं, कंठ, तालु, मूर्धा, दंत और ओष्ठ, ठीक है। कंठ, तालु, मूर्धा, दंत और ओष्ठ, ऐसे ही कचट तप यहाँ याद रख लें, और कंठ, तालु, मूर्धा, दंत और ओष्ठ। तो आपको पच्चीस जो वर्ण है उनके उच्चारण स्थान भी आ गए हैं और ये भी आपको पता चल गया कि स्पर्शी व्यंजन है।
आगे बढ़ते हैं, बालिका इस पद में प्रत्यय है। बालिका पद आपको बता दें कि टाप प्रत्यय इसमें हो जाएगा। टाप पद कैसा है? स्त्री प्रत्यय है, ठीक है। आगे देखें, पर्यंत में उपसर्ग है। उपसर्ग क्या कह, कहलाते हैं? जो शब्द के पहले लगते हैं। तो पर्यंत में उपसर्ग है, तो पर्यंत में आपको वो बता दें कि परि उपसर्ग है, ठीक है, परि उपसर्ग है, परिधन अंत, तो क्या बन जाएगा? पर्यंत, इसको मिला करके। आगे देखते हैं, ए हाँ, आगे थोड़ा सा वो हो गया, आगे देख लेते हैं। चलिए, नदी शब्द में प्रयुक्त वचन है। नदी सबसे ज्यादा पूछा जाने वाला रूप है। आप नदी के रूप याद कर ही लीजिएगा, वेरी वेरी आईएमपी समझें, आपको इसके रूप याद करने, कौन कौन से रूप याद करने वो भी हम बताते जाएंगे इन्हीं प्रश्नों के बीच में, ठीक है। तो नदी शब्द में प्रयुक्त वचन है, तो नदी जो शब्द बनता है वह आपको बता दें बहुवचन में बनता है। नदी, नद्यौ, नद्यः, ये इसके रूप चलते हैं, ठीक है। तो द्वितीय बहुवचन में क्या बन जाता है? नदी बन जाता है। नदी, नद्यौ, नद्या, नदीम, नद्यौ, नदी, तो इस प्रकार से इसके रूप चलते हैं। अब आपको याद करने पड़ेंगे, आप चाहे स्क्रीनशॉट ले सकते हैं, मैंने दे दिया है, और आप पढ़ भी सकते हैं वीडियो रोक करके। हमें समय भी बचाना है इसलिए अभी हम पढ़ नहीं रहे, आप पढ़ लें स्वयं, क्योंकि याद करने वाली चीज़ है। हाँ, ट्रिक से कैसे याद करना है तो आप हमारे शब्द रूप का जो चैनल पर वीडियो अपलोड है उसको देख लें, तो उसमें बताया गया है। अब देखें, अकारांत पुल्लिंग शब्द का उदाहरण है। अकारांत पुल्लिंग शब्द का उदाहरण है। अब पुल्लिंग तो सीधा इसमें पहले तो आप देखें फल तो नपुंसकलिंग है, बाच भी ऐसे ही है, भानु से, तो राम शब्द रामः मतलब अकारांत पुल्लिंग। अकारांत पुल्लिंग क्या? जिसके अंत में आ हो तो वह अकारांत कहलाएगा। राम शब्द है तो इसके माँ, माँ पूरा है ना, तो माँ के अंत में क्या है? आ है, नहीं तो माँ फिर ऐसा हलंत लिखा जाता। माँ के अंत में क्या है? आ जुड़ा है, इसलिए माँ पूरा है, तो आकारांत पुल्लिंग शब्द कौन सा हो जाएगा? राम हो जाएगा, ठीक है। जैसे हम भानु पूछ लेता तो भानु कैसा शब्द है? यह इकारांत है, ई है इसके अंत में, ठीक है, इसके अंत में क्या है? ई है। तो इस प्रकार से ये शब्द होते हैं। जैसे मान लो नदी आ गया, तो नदी कैसा शब्द है? तो यह ईकारांत है, इसके अंत में बड़ी ई है, ठीक है। कुछ भी आ जाए जिसके अंत में जो है वैसा ही कहलाता है। अब आप समझ गए होंगे। चलिए आगे देखते हैं। साथ में आपको बता दें कि संस्कृत यदि आपको पढ़नी है तो सबसे पहले आपको याद कराए जाते हैं आकारांत पुल्लिंग राम के रूप, रामा रामौ रामा। कैसे भी याद करें, राम रामौ रामः प्रथमा, रामम रामौ रामान द्वितीय। आप कैसे भी याद कर सकते हैं, जैसे मैं आपको याद हो, ये पूरे बिल्कुल रट लीजिएगा राम शब्द के रूप। आगे देखते हैं, ये भी सबसे ज़्यादा पूछे जाने वाली संधि है। प्रेजते में संधि है, प्रेजते शब्द में आपको संधि बतानी है। आपने यदि स्वर संधि के बाद पूर्व रूप पर रूप पढ़ी होगी तो आप जरूर समझ जाएंगे। इसका हमने अलग से वीडियो बनाया है, जो पूर्व रूप पर रूप संधि है ना, उसके लिए हमने अलग से वीडियो बनाया है। ये थोड़ा सा अलग हो गया। हाँ चलिए कहाँ थे देख लेते हैं। तो देखिए प्रेजते में कौन सी संधि हो जाएगी? प्रेजते में पररूप संधि हो जाएगी। ठीक है, इसका संधि विच्छेद क्या होगा? प्रा प्लस ए जते, तो क्या बन जाएगा? प्रेजते। तो पर रूप हो जाएगी। पूर्व रूप की हमने आपको ट्रिक भी बताई थी कि इस प्रकार से उसमें चिन्ह लगा होता है, वो पूर्व रूप होती है और ऐसे ए हो जाता है वहाँ पे पर रूप, मतलब उस रूप हो जाती है। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला देखें, वावरण का उच्चारण स्थान है। वावरण का उच्चारण स्थान क्या है? तो आपको बता दें दंतोष्ठ है। वावरण कैसा है? दंतोष्ठ, मतलब दांत और ओंठ दोनों की सहायता से उसको बोलते हैं वा को। ठीक है, तो दंतोष्ठ यहाँ पर हो जाएगा, बाकी ये सब पहले ही बता चुके हैं। अगला देखें, घुटने के लिए उपयुक्त संस्कृत शब्द है। तो घुटने के लिए बोलते हैं जानू। क्या बोलते हैं? जानू। ठीक है, अब देखें गद्यांश भी पूछा जाता है, तो आपको गद्यांश को कैसे हल करना है वो हम बतला रहे हैं, इसके आगे फिर और बतलाते हैं आपको। चलें देखें, समाजे सर्वत्र दुर्जना पीड़यन्ति जनान। बिल्कुल अच्छे समझिएगा, क्या कह रहे हैं, समाज में सब जगह दुर्जना पीड़यन्ति जनान, जो दुर्जन लोग हैं वह लोगों के लिए क्या करते हैं? पीड़ित करते हैं। यद्यपि सज्जनानां संख्या अधिका अस्ति, यद्यपि सज्जनों की संख्या अधिक है, तथापि दुर्जना एवं प्रबला इति महद आश्चर्यम। फिर भी दुर्जन कैसे हैं? प्रबल है, ये महान आश्चर्य की बात है। आप अर्थ समझ लेंगे तो बन जाएगा। अब कई लोग बोलेंगे सर हम अर्थ नहीं लगा पाते, क्या करें, तो उसकी भी अभी हम बताएंगे आपको कैसे निकालना है। यतो ही सज्जना प्राय तटस्था भवन्ति। सज्जन कैसे प्राय तटस्थ रहते हैं, मतलब कुछ बोलते नहीं हैं, बीच में नहीं पड़ते। यदि दुर्जना प्रतिपदम विरोधम सज्जना करिष्यन्ति, यदि दुर्जन लोग लोगों का विरोध सज्जन करें हैं, तरही तब ही निश्चयेन निश्चय से समाज निर्भयो भविष्यति। समाज कैसी हो सकती है? निर्भय हो सकती है। ठीक है, यहाँ पर ही बताया। अब देखो आप यदि अर्थ भी नहीं लगा पाए तो कैसे आपको करना है, क्योंकि मैंने तो संस्कृत से पढ़ाई की है इसलिए मैं तो अर्थ लगा सकता हूँ, कई लोगों ने उतने डिटेल से नहीं की, तो आप चिंता नहीं करें, उसकी भी ट्रिक हम आपको बतला रहे हैं। देखें गद्य पद्य हल करने का भी हमने वीडियो बना करके डाला है, वो भी देख सकते हैं चैनल पे। उपर्युक्त गद्य के अनुसार समाज में किसकी संख्या कम है? तो आप सीधा सीधा समझ आएंगे, समाजे सर्वत्र दुर्जना पीड़यन्ति यद्यपि सज्जनानां संख्या अधिका अस्ति। तो सीधा अपन समझ गए कि भैया सज्जनों की संख्या कैसी है, अधिक है।
ठीक है, यहाँ पर तो यहाँ पर ये क्या बोलना चाह रहा है कि समाज में किसकी संख्या कम है, तो दुर्जनों की संख्या अपने आप कम हो गई। जब सज्जनों की यहाँ पर अधिक कह रहे हैं तो दुर्जनों की संख्या क्या हो गई, कम हो गई। इस प्रकार से अब आप ये समझ गए होंगे कि हमें कैसे निकालना है। और देखें, एक और देखें, उपर्युक्त गद्य के अनुसार दुष्ट लोग समाज में क्यों प्रबल हैं? दुष्ट लोग समाज में क्यों प्रबल हैं? तो बता रहे हैं कि यहाँ पर देखिए, हाँ अब देखिए फिर से गद्य में ही हमें उत्तर मिलेगा कि दुर्जना एवं प्रबला महदाश्चर्यम यतो ही सज्जना प्राय तटस्था भवन्ति। सज्जन क्या है, प्राय तटस्थ होते हैं, इसलिए दुर्जन लोग कैसे हैं, प्रबल हैं। तो क्योंकि सज्जन लोग कैसे हैं, तटस्थ रहते हैं। पहला ही इसका उत्तर बिल्कुल सही हो जाएगा। तो देखो इसी में से निकल गया ना। चलिए अब आगे और अच्छे प्रश्नों पर चर्चा करें। एक गद्य आता है तो एक पद्य भी आता है। तो देखें, महान वृक्षो जायते वर्धते ते तम चैव भूतानि समाश्रयन्ति यदा वृक्षद्यते दह्यते च तदाश्रया अनिकेता भवन्ति। मतलब क्या कह रहे हैं कि महान वृक्ष होते हैं, वर्धते च तम चैव भूतानि समाश्रय, भूतानि मतलब प्राणियों के लिए समाश्रयन्ति मतलब आश्रय देते हैं। वृक्ष महान है वो प्राणियों के लिए आश्रय देते हैं। यदा वृक्षद्यते दहते च, लेकिन जब वृक्षों को छेदा जाता है या जलाया जाता है, तद आश्रया अनिकेता भवन्ति, फिर उनका आश्रय नहीं मिल पाएगा। ठीक है, तो इसलिए वृक्षों को जलाना नहीं है। आगे देखें क्या कह रहे हैं इसमें, इस श्लोक का भाव क्या है? तो इस श्लोक का भाव यही है कि भैया वृक्ष महान हैं क्योंकि वह हमें क्या कर रहे हैं, आश्रय दे रहे हैं। ठीक है, महान वृक्षो जायते, शुरू में ही कह दिया इसको। ठीक है, सटीक उत्तर ढूंढना पड़ता है। उपर्युक्त श्लोक में भूतानी का तात्पर्य क्या है, हमने ऊपर ही बता दिया। भूत मतलब होता है प्राणी, तो भूतानी मतलब प्राणी, मतलब प्राणियों के लिए आश्रय देते हैं। अब देखें, आपको धातु रूप यदि याद करने हो तो कोई पूछे सबसे पहले किस धातु के करें, तो आप भू धातु के कर लीजिएगा। ठीक है, ये आ गया, क्योंकि भू धातु लोट लकार मध्यम पुरुष एक वचन में क्या रूप बनता है, तो आपको बता दें भू धातु लोट लकार, तो भू का पहले भवतु भवताम भवंतु, ये एक वचन में हो जाएगा, मैं प्रथम पुरुष में हो जाएगा भवतु भवताम भवंतु, फिर बनेगा भव। ठीक है, द्वितीय मध्यम पुरुष एक वचन में क्या बनेगा, भव। तो भव भवतम भवत भवानी भवाव भवाम, यहाँ देख लें, यहाँ दिए हैं, अच्छा हाँ ठीक है, ये दिए हैं भवतु भवतम भवंतु भव भवतम भवत भवानी भवाव भवाम। इस प्रकार से लोट लकार में रूप चलते हैं। लट लकार में कैसे चलते हैं, भवती भवता भवंती भवती भव भवसी भवता भवत भवानी भवाव भवा भवामी भवावा भवामः। ठीक है, लट में चलते हैं भविष्यति आदि, ऐसे कई हैं तो आप याद कर लीजिएगा। सर्वनाम शब्द है, ठीक है, सर्वनाम शब्द क्या है, सर्वाह, एक क्या है, सर्वनाम शब्द है।
इसके रूप भी चलते हैं, सर्वा सर्वो सर्वे, ठीक है, तो आप वो भी याद कर। एक वीडियो में आपको सौ प्लस क्वेश्चन हो गए हैं, ऐसे अभी हम दस वीडियो लगातार लेके आने वाले हैं, ठीक है, तो और डले भी हैं कई चैनल पर जाके आप जरूर देखें। कुंजर शब्द का अर्थ है, कुंजर मतलब होता है हाथी, याद रखिएगा, कई बार पूछा गया है, कुंजर मतलब हाथी। और भी जो इसमें दिए हैं, हिरण के लिए मृग कहते हैं, संस्कृत में मृगा हो जाएगा, ठीक है, सुअर के लिए बराह कहते हैं और सर्प के लिए सर्पाह कहते हैं, ठीक है, ऐसे। आगे देखें, मातृ शब्द का तृतीया विभक्ति एक वचन में होगा। मातृ शब्द, तो मातृ शब्द का तृतीया विभक्ति एक वचन में आपको बता दें मात्रा बनता है। क्या बनता है? मात्रा। एक ऐसे ये रूप चलते हैं, माता मात्रौ मात्रा मात्रम मात्रौ मातृ मात्रा, ये तृतीया में बन गया। या आप इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं, बाद में भी पढ़ सकते हैं, वीडियो रोक करके भी पढ़ सकते हैं। मैं तो कहूँगा एक वीडियो को आप दो बार देखें जिससे अच्छे से और हो जाए। सुबंधु की रचना है, निम्न में से सुबंधु की रचना क्या है? तो वासवदत्ता, ये क्या है? सुबंधु की रचना है। अभिज्ञान शाकुंतलम किसकी है? अभिज्ञान शाकुंतलम कालिदास की है। और मेघदूतम भी किसकी है? ये भी कालिदास जी की है, ठीक है। और स्वप्नवासवदत्ता महाकवि भास की है। तो इस प्रकार से आप बाकी रचनाओं को लगा सकते हैं। कालिदास की रचनाओं के लिए हमने एक कोड बताया था, रमेकर एम बी ए। इसका मतलब क्या होता है? रा से रघुवंश, मे से मेघदूत, का से कुमार संभव, ऐसे पूरे हमने आपको बताए थे। अब पूरा हम नहीं बता रहे, हम भी चाहते हैं आप भी थोड़ा प्रयास करें। आप जाएं चैनल में और जाकर के वह वीडियो देख लें जिसमें कालिदास की रचनाएं बताई गई हैं ट्रिक के साथ। ऐसे कई वीडियो हैं, आपको बस जुड़े रहना है। आगे देखते हैं, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना। और मेरा एक निवेदन, कमेंट में आप बताएं आप किस एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, तो उसी के सिलेबस के अनुसार हम और ऐसे प्रश्नोत्तर लाएंगे, आपके लिए पढ़ाया जाएगा पूरा। आप कमेंट में ये जरूर लिखें आप किस एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं। वीडियो को लाइक करना। चलिए देखें, निम्नलिखित में से कौन सा स्वर है। स्वर बताना है तो आपको बता दें ब्री नहीं है स्वर, लिरी है, लिरी, ठीक है। आ ई उ, ठीक है, आ ई उ री होता है और एक लिरी होता है, ये दो आगत स्वर जो कहलाते हैं। तो क्या हो जाएगा? लिरी, इसमें क्या हो जाएगा? स्वर हो जाएगा। और जब माहेश्वर सूत्र पढ़ेंगे, आई ओन री लिक ए ओंग ए ओंग छह बरट, तो ठीक है, आई ओन री लिक ए आ गया, ठीक है, लिरी। इस प्रकार से यहाँ पर तीस प्रश्नों पर हमने चर्चा की, तीस ही प्रश्न पूछे जाते हैं। अगले वीडियो में पुनः ऐसे ही महत्वपूर्ण तीस प्रश्न लेकर के आएंगे। आप जुड़े रहें, पढ़े रहें, सब्सक्राइब कर लें, लाइक कर दें और दोस्तों तक इसको आगे शेयर करें। जय हिंद।